सर्दियों के फूल बहुत ही खूबसूरत होते हैं देखने में। छोटे छोटे कंटेनर में बहुत सारे फ्लावर्स हम लगा सकते हैं और छोटे कंटेनर में बहुत अच्छी फ्लावरिंग भी करने लगते हैं। प्रॉब्लम तब स्टार्ट होती है जब ये फूल फ्लावरिंग बिल्कुल भी नहीं करते या दो चार दिनों पे कभी एक या दो फूल आ गए, उसी में हमें खुश होना पड़ता है। लेकिन आज के वीडियो में मैं आपको ऐसे फर्टिलाइज़र के बारे में बता रही हूँ जिसे यदि आप इस्तेमाल करेंगे तो जल्दी फ्लावरिंग मिलेगी आपको। ये स्लो रिलीज़ फर्टिलाइज़र नहीं है, ये फास्ट रिलीज़ फर्टिलाइज़र है, यानी कि जब इस फर्टिलाइज़र को हम यूज़ करते हैं तो दो तीन चार दिनों के बाद ही हमें रिज़ल्ट देखने को मिल जाता है। बल्कि जो फर्टिलाइज़र आज मैं आपको बता रही हूँ इसे आप बना कर के रख लें। मैंने भी ऐसे ही किया है, छत पर ही इसे बना कर के रख दिया है। और नॉर्मल पानी की जगह मैं यही वाले जो फर्टिलाइज़र का लिक्विड है मैं हमेशा अपने प्लांट को देती हूँ और आप देखिए फ्लावरिंग बहुत अच्छी हो रही है। केमिकल फर्टिलाइज़र तो महीने में एक बार हार्डली दे दीजिए, लेकिन हमेशा देने से बहुत जल्दी आपका प्लांट ख़राब हो जाता है। देखिए केले तो सबके घर में आते हैं, केले के छिलके से फर्टिलाइज़र बनता है ये भी हमें पता है, लेकिन क्या आपको ये पता है कि केले के छिलके के फर्टिलाइज़र को कब तक यूज़ कर सकते हैं और किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं? बस दो तीन छिलके को लेकर के इस तरीके से सबके घरों में ये बॉटल्स पड़े होते हैं, इसमें बंद करके छोड़ दीजिए, ये ख़राब नहीं होते। ऐसा नहीं होता कि इसे अभी दो चार दिन दस दिन ही यूज़ करेंगे। इसके पानी को आप जब तक चाहें तब तक यूज़ कर सकते हैं। और ये है ऑरेंज पील्स, इस जगह पे आप लेमन पील भी ले सकते हैं। इसे मैंने बनाकर छत पर ही रख दिया है। आजकल सर्दियों के जितने भी फूल हैं ना, उन्हें मैं यही वाले वाटर देती हूँ। नॉर्मल पानी तो देना ही है तो क्यों ना इसे ही दिया जाए। लेकिन जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ, जब कभी फर्मेंट करने के लिए आप किसी भी लिक्विड को रख देते हैं तो उसे डायरेक्टली कभी यूज़ ना करें। मात्रा अपने अकॉर्डिंग दसवां भाग मिला लें। यदि एक चम्मच ये है तो दस चम्मच नॉर्मल वाटर होना चाहिए। इससे क्या होगा, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा और इसे आप एवरीडे इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है और इससे पौधे हरे भरे ही रहेंगे। कभी ऐसा नहीं होगा कि ओवर फर्टिलाइज हो जाएगा आपका प्लांट। ये जो ऑरेंज पील है ये आपके पौधे की जो मिट्टी है उसको सिट्रस बनाता है, पीएच लेवल को मेंटेन करता है, फ्री में तैयार होने वाला है। और मैं तो हमेशा कहती हूँ कि दो चार ऐसे वाले खाद आप बना करके रख लीजिए, जब कभी आप जाते हैं वाटरिंग करने तुरंत उसे जिस भी चीज़ से वाटरिंग कर रहे हैं उसमें थोड़ा सा मिलाइए और अपने सभी प्लांट को दे दीजिए। सबसे अच्छी बात है, चाहे वो इंडोर प्लांट हो आउटडोर प्लांट हो, सभी को ये ऑरेंज पील या लेमन पील वाला जो वाटर है ये सभी को दे सकते हैं। और ये बहुत हद तक आपके पौधे पर कीटनाशक का भी काम करता है। देखिए ये मेरे पौधे में बिल्कुल भी फ्लावरिंग नहीं हो रही है और अभी जा कर के एक छोटी सी कली बनी है। ऐसे सिचुएशन में मान लीजिए आपके पौधे में अभी अभी कलियां बनना शुरू हुई हैं तो मैं सजेस्ट करूंगी कि कोई केमिकल फर्टिलाइज़र ऐसे में आप ना डालें। और जो ये Bananapeels वाला फर्टिलाइज़र है जो पोटेशियम से भरपूर है, फ्री का पोटेशियम है, जो आपको फूलों को बहुत ज़्यादा लेने में हेल्प करेगा, आप उसको पानी में मिलाकर एवरी डे यूज़ किया कीजिए। और फिर देखिए कैसे फ्लावरिंग नहीं होती है। जिन लोगों की ये शिकायत है कि फ्लावरिंग हो ही नहीं रही हमारे प्लांट में, एक या दो फूल खिलते हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता। केला अपनी असली जो जो गुण उसमें है वो तो नहीं छोड़ देगा। और ये कोई अलग से मैं कोई नायाब चीज़ भी नहीं बता रही हूँ, ये वो चीज़ है जो सब लोग घर में एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हैं। और केले के छिलके में क्या होता है ये आप चाहें तो पढ़ भी सकते हैं। देखिए जितने भी इस तरीके के फ्लावर्स होते हैं, जैसे ये फ्लॉक्स है, ये हैवी फर्टिलाइज़र कभी भी बर्दाश्त नहीं करेगा। आप इसे यदि घर के बने हुए फर्टिलाइज़र देते रहेंगे तो ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता जाएगा। ऐसे ही डायंथस है, पिटूनिया है, देखिए ये डायंथस है, इन दोनों में बहुत फ़र्क है, रेड कलर है इसलिए एक जैसे लग रहे हैं। अलाइज़म है, ऐसे जितने भी आ, सर्दियों के फूल हैं या गुड़हल भी है या परमानेंट जितने भी फ्लावर्स हैं, इन सब के लिए आप ये केले के छिलके वाली खाद जो है, ये तरल जो मैंने आपको लिक्विड बताया है, ये डाल करके देखिए, बहुत अच्छी फ्लावरिंग होगी। और सबसे अच्छी बात है कि आज लिक्विड डाला तो एक दो दिनों में ही ये फ़र्क आपको समझ में आता है। अब लास्ट में इसका एक केमिकल फर्टिलाइज़र बता देती हूँ, ये है Potash. यदि आप Potash नहीं यूज़ करना चाहते हैं, आप केले के छिलके यूज़ कीजिए। केले के छिलके आपको लगता है कि नहीं यूज़ कर सकते या नहीं बना सकते तो उसी का सब्स्टिट्यूट ये Potash है। Potash के लिए आप चाहे तो इस्तेमाल कर सकते हैं पानी में घोल करके या फिर एक चम्मच जैसे मैंने डाला ऐसे डालिए। और ये Potash यदि आप डाल रहे हैं तो 20 से 25 दिनों का गैप आपको मेंटेन करना पड़ेगा। लेकिन Bananapeels या लेमन पील या ऑरेंज पील वाले लिक्विड फर्टिलाइज़र को आप डाल रहे हैं तो हर एक एक दिन गैप करके, जैसे मान लीजिए आज मैंने केले के छिलके वाली खाद डाली तो नेक्स्ट डे अब हम लेमन पील डाल लेंगे। ऐसे करके आप अपने सभी सर्दियों के प्लांट को फर्टिलाइज़ करते जाइए और फिर देखिए कितनी अच्छी फ्लावरिंग होगी। सभी प्लांट के लिए ये बहुत ही अच्छा है।